पिछले वीडियो में हमने सीखा था एट पॉइंट्स के बारे में कि घर बनाने में हमें कौन कौन से पॉइंट्स होते हैं, मतलब जो Schedule होता है, वर्क Schedule होता है, कौन कौन से मतलब घर बनाने में कौन कौन से स्टेप्स होने चाहिए। तो वो उस वीडियो के बाद में हम नेक्स्ट स्टेप लेकर आ रहे हैं नाइन पॉइंट। तो नाइन पॉइंट में हमें देखना है कि size of door, window and lintel कि घर बना रहे हैं तो घर बनाने में हमें देखना होता है कि डोर विंडो कहाँ पर दे, आपका रूम का साइज, अपने प्लान बनाया, घर बनवाया। तो काफ़ी लोग क्या करते हैं कि स्टील की विंडो लगा देते हैं। एक तो स्टील होता है आपका, सेकंड is आपका एल्यूमिनियम होता है, फिर उसके बाद आपका एमएस होता है। तो इन चीज़ों में हमें ध्यान रखना कि विंडो पहले लगाएँ या फिर बाद में लगाएं। अगर आपकी एल्यूमिनियम विंडो हो तो वो बाद में लगती है, क्योंकि प्लास्टर होने के बाद में ही एल्यूमिनियम की विंडो फिक्स होती है। अगर स्टील की विंडो है तो वो भी हमारी होल पास होने के बाद में कास्टिंग हो जाती है प्लास्टर से पहले। अगर आपकी एमएस की विंडो है, जो लोहे की विंडो होती है, तो वो आप ब्रिक वर्क करने के बाद लगा सकते हैं या फिर ब्रिक वर्क करने के साथ साथ लगा सकते हो, ठीक है। तो अगर आप एमएस की या फिर लोहे की विंडो लगाते हैं तो आप जो विंडो का साइज़ होता है, तो इसमें विंडो का साइज़ है तीन बाई चार फीट, तीन बाई चार फीट है, तो आप आसानी से विंडो का साइज़ छोड़ सकते हैं। तो इसमें याद रखना कि मार्जिन, मार्जिन किसको बोलते हैं इस जगह कि अगर आपको इसमें प्लास्टर आपको लेना है, इनर साइड में आपको प्लास्टर भी आना है, तो आधा आधा इंची का प्लास्टर का इसमें मार्जिन छोड़ दें। तो सबसे बेस्ट रहता है कि ब्रिक वर्क कर ले, उसके साथ साथ विंडो लगा दे। दूसरा ऑप्शन आपका ब्रिक वर्क छोड़ दे, यो यो आपका एरिया जो है आपका विंडो का, इसको जगह छोड़ दे, उसके बाद आप विंडो फिक्स करें। तो विंडो जो आपके पास आएगी या फिर आनी चाहिए, उसमें ये साइज आपको मेंटेन होनी चाहिए, इसकी चौड़ाई क्या रहेगी, उसकी हाइट क्या रहेगी। अगर आपके पास लोहे की विंडो है, एमएस की विंडो में तो ये रहता है कि प्लास्टर होने के बाद वो साइज़ ले लिया जाता है कि प्लास्टर में कितना गैप इनर टू इनर बचता है। अगर एल्यूमिनियम की विंडो आप लगवा रहे हैं तो ये प्लास्टर में आप ध्यान दें कि विंडो का जो आप इनर इंटू इनर ये वाला जो इनर विंडो में आप प्लास्टर करेंगे प्रॉपरली गुनिया के अंदर हो। सेकेंड is ये प्रॉपरली हॉरिजॉन्टल मतलब लेवल में हो, प्रॉपरली लेवल में हो। जितना डिस्टेंस, जितनी दूरी इधर पे होनी चाहिए उतनी ही दूरी आपकी इधर होनी चाहिए। तो ये दूरी आप चेक कर ले प्लास्टर होने के बाद में, क्योंकि आपकी वैल्यू एल्यूमिनियम की विंडो लगनी है इसके अंदर। तो सेकंड is हमारा लोहे की एमएस या लोहे की या फिर आपकी स्टील की विंडो। तो स्टील या लोहे की विंडो लगनी है तो इसके अंदर आपको देखना है कि जो आपका साइज़ है, कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत आधा इंची पौने इंची का फ़र्क पड़ जाए कोई बात नहीं, बट लेकिन वो विंडो प्लास्टर होने से पहले जब आप इसको लगाएंगे तो प्लास्टर में इसको कवर हो जाएगा। ये जो भी साउल है, जो इसका आपको साउल लेना है, बॉटम का प्लास्टर लेना है, प्रॉपरली लेवल में हो, प्रॉपरली टॉप लेवल में हो। और जो उसके जैम होते हैं, जैसे कि आपके विंडो के जो जैम होते हैं, ये वाले जो आपने विंडो इसमें फिक्स करी तो ये आप इसको बोलते हो जैम, इसको नीचे को सॉफिट, ऊपर वाले को सिल। तो आपका जो ये चीज़ होती है मुझको देखना है कि आपको प्लास्टर प्रॉपरली से लेवल में हो नीचे।
ठीक है, तो प्रॉपरली इसका साइज़ हमेशा ध्यान में देना होता है कि अगर विंडो का साइज़ तीन फीट चार फीट है तो वो तीन फीट प्लस एक इंची मार्जिन लेकर चले चौड़ाई में, और चार फीट प्लस एक इंची मार्जिन लेकर चले हाइट में। इससे क्या होगा कि आधा आधा इंची आपको प्लास्टर कवर हो जाएगा, टॉप बॉटम का, टॉप का एंड बॉटम का, साइड का, साइड का। ठीक है, आधा इंच, आधा इंची, एक इंची इंची मार्जिन लेकर चले, मतलब चौड़ाई इतना स्पेस आपको छोड़ कर चले चुनाई के अंदर। तो उसके बाद हमारा विंडो एंड लिंटल, लिंटल के बाद में बात करते हैं अपने डोर, अपने घर बनाया इस तरह से। घर बनाने के बाद जब विंडो आपने बनाई है, फिक्स विंडो कर दिया या फिर आपने डोर फिक्स कर दिया, इसके ऊपर आप क्या देते हो, लिंटल प्रोवाइड करते हो। आप इसके ऊपर लिंटल प्रोवाइड करते हो, तो लिंटल वहाँ पे दे, जैसे कि आपका ये फ्रंट है, ये आपका फ्रंट है, इस वाल पे जस्ट ओनली क्या आई है आपकी विंडो आई है एक, जस्ट ओनली क्या आई है, एक विंडो आई है। अगर विंडो आप दे रहे हैं तो वहाँ पे आप लिंटल प्रोवाइड कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। अगर आपके पास यहाँ पे डोर है, आपके पास ये दरवाज़ा है, तो यहाँ पे आपको कोशिश करनी चाहिए कि इस वाल से, इस कॉर्नर के वाल से इस वाले कॉर्नर के वाल तक आपको लिंटल प्रोवाइड करें। इससे ये बेनिफिट रहता है क्योंकि अर्थक्वेक जो भूकंप होता है, जो अर्थक्वेक लोड आता है, तो वाल पे फोर्स लगता है, मतलब ऊपर नीचे फोर्स लगता है। तो ये वाल आपकी क्या करेगी, बॉन्ड का काम करेगी। ये वाल इस वाली वाल में, इस वाली वाल में प्लस जो कॉर्नर जॉइंट है, ये वाला जो कॉर्नर जॉइंट है, इस बीम को ये नहीं फ्रंट फ्रंट पे ले जाएं, तो कोशिश कीजिए कम से कम एक फीट और आगे तक ले जाए इसको, कम से कम एक फीट सुफिशिएंट, एक फीट ले जाए या फिर थोड़ा बहुत बढ़ा सकते हैं इसको। तो ये बढ़ाए, इससे क्या होगा, जो कॉर्नर रहेगा, ये वाला जो कॉर्नर आपका रहेगा, क्योंकि यहाँ पे स्पेस कम चाहिए, दूरी कम बची, या दूरी कम हो गई और ये स्पेस कम हो गया, तो इस वजह से ये लिंटल आप जो इसको बोलते हैं टाई बीम, तो ये आप टाई बीम प्रोवाइड कर दिया। इस टाई बीम से ये बेनिफिट रहेगा, जो कॉर्नर है आपके क्रैक नहीं करेंगे, खुलेंगे नहीं, क्योंकि ये आपकी बॉन्ड बीम हो गई। ये वाली वाल और ये वाली वाल में आपको दोनों का बॉन्ड मिल गया है, मतलब आपकी प्रॉपरली से जो जॉइंटिंग हो चुकी है इस वाल से। ठीक है, तो लिंटल एंड बीम में डिफरेंस क्लियर हो गया आपको। तो ये आप हमेशा ध्यान रखना है। अगर आप कोशिश करना है कि चारों साइड भी आप प्रोवाइड कर सकते हैं बीच में, क्योंकि ये अर्थक्वेक जो भूकंप होता है वो रोज ही आपको बिल्डिंग बन जाती है। ऐसे ही हमारा ten point providing lintel, tie beam and slab. तो हम उसके बाद हमारा प्रोवाइडिंग लिंटल, लिंटल के बारे में हमने समझ लिया है कि हमें फ्रंट है, ये वाल है, वाल के ऊपर हमें विंडो लगानी है, तो ये आपका डोर लगाना है, तो इसमें हमें पूरा ये टाई बीम दे देना है। ठीक है, इधर भी अगर कोई बाई चांस इधर भी कोई विंडो है तो ये कोशिश करें कि आप इसको पूरे को बीम प्रोवाइड कर दें, टाई बीम प्रोवाइड कर दें। अगर आपको बजट कम है तो वहाँ पे आप इसमें आप सिंपल विंडो प्रोवाइड कर सकते हो, लेकिन जो फ्रंट का है इसमें पूरा टाई बीम प्रोवाइड करें। टाई बीम का ये मतलब नहीं है कि पूरे चारों तरफ पे घूम के आए, बीम का मतलब आपका इस कॉर्नर से, अगर आपका कॉलम है, ये कॉलम है, इधर भी आपका कॉलम है, तो इस वाले कॉलम से इस कॉलम को इसको जॉइंट कर दें।
और प्रॉपरली से वाल का जो वाल है, इसमें कोई वाल में फ्यूचर में क्रैक्स नहीं आएंगे। इसके नीचे भले ही आ सकते हैं पर लेकिन इसके ऊपर नहीं आएंगे क्रैक्स। तो इसके बाद हमारा टाई बीम, टाई बीम के बारे में हमने जान लिया कि ये टाई बीम पूरे में प्रोवाइड करते हैं। तो दूसरा हमारा बीम एंड स्लैब, तो बीम एंड स्लैब हम कौन सी जानेंगे, ये आपका फ्रंट रहेगा और ये आपका साइड। तो साइड में अपने बीम प्रोवाइड करेंगे तो ये बीम आपकी स्लैब प्रोवाइड हो गई। तो ये आपकी टोटल क्या हो गई, तो ऊपर स्लैब। तो बीम की गहराई आप क्या रखें, अगर स्लैब की गहराई आपकी पाँच इंची है तो बीम कम से कम आप बारह इंची रखें या फिर नौ इंची रखें। नाइन इंची से बीम कम ना रखें आप, ये वाली जो बीम है नाइन इंची से कम नहीं होनी चाहिए। अगर आप कॉलम अगर आप कॉलम प्रोवाइड कर रहे हैं तो सुफिशिएंट रहेगा कि आप नौ इंची कर ले। अगर आप कॉलम नहीं है तो वहाँ पे बारह इंची नौ इंची दे सकते हैं फ्रेम स्ट्रक्चर बनाने के लिए। तो इस तरह से आप ये स्लैब बीम के साथ प्रोवाइड करते हैं। इसको बोलते हैं आप, ये आपकी स्लैब हो गई और ये आपकी स्लैब बीम। उसके बाद हमारा इलेवन पॉइंट, तो इलेवन पॉइंट में हमारा fixing door window during masonry और बिफोर प्लास्टर, कि हमें जो डोर विंडो, ये मैंने आपको बता दिया इलेवन पॉइंट जो प्लास्टर के बारे में बताया था, डोर एंड विंडो आपको फिक्स करना है प्लास्टर से पहले, आपको एमएस की करना है और आपको स्टील की कर देना है प्लास्टर से पहले। और ब्रिक वर्क करने के बाद कर सकते हो आप, या फिर ब्रिक वर्क करने के साथ साथ ये विंडो फिक्स कर सकते हो जो आपकी लोहे की या फिर स्टील की बनती है। अगर आपके पास एल्यूमिनियम की बनती है तो वो आपको प्लास्टर करने के बाद ही लगाई जाती है। और इसका जो साइज़ है, ये वाला कॉर्नर, ये वाला कॉर्नर आपको चेक करना है कि प्रॉपरली से सही हो पहले ही प्लास्टर, क्योंकि प्लास्टर में ही प्रॉपरली आपको चेकआउट करना है। ये वाला कॉर्नर चेक कर लेंगे तो ये कॉर्नर आपको प्रॉपरली से बराबर आना चाहिए। दूसरा ये आपका लेवल, वाटर लेवल से चेक कर लें। उसके बाद हमारे ये प्रॉपर साउल, जो उसको बोलते हो साउल, और मतलब प्रॉपरली से वर्टिकली शेप में होना चाहिए। इलेवन पॉइंट हमारा क्लियर। उसके बाद हमारा ट्वेल्व पॉइंट रब इलेक्ट्रिक का कंडक्टिंग। उसके बाद हमारे जब हमारा ब्रिक वर्क हो जाता है, स्लैब कास्टिंग हो जाती है और हमारा जो बल्लीज होती है वो खुल जाती है, शटरिंग खुल जाती है, तो उसके बाद में हमारा काम होता है इलेक्ट्रिकल का और प्लम्बिंग सैनिटरी फिटिंग्स का। रफ इलेक्ट्रिक इसको बोलते हैं रफ। तो इसमें आप क्या करते हो, वाल सिंपल आपने प्रोवाइड करी तो वाल हो गया, यहाँ पे विंडो हो गई और अब यहाँ पे आपका डोर हो गया। तो अब इसमें क्या करना है, आपको इलेक्ट्रिकल यहाँ पे बल्ब दे देते हो। सीलिंग में आपको अगर देना है, फॉल सीलिंग है तो उसमें आप दे दे सकते हो। यहाँ पे सीलिंग से क्या आएगा, बीम से आएगा। ये आपकी बीम होगी तो बीम से यहाँ पे जो स्लैब होती है आपकी स्लैब में से ही बीम कंडक्टिंग पाइप दिया जाता है। उसके बाद हमारा ये बीम हो गया। तो उसके बाद हमारे जो वाल आएगी तो वाल में से हम यहाँ पे स्विच बोर्ड कहाँ पे देते हैं, जस्ट डोर के जस्ट यहाँ पे ये आपका ऐसे रूम रहेगा इस तरह से। तो जस्ट ये आपका डोर खुलता है, जैसे ही डोर खुलता है तो यहाँ पे कम से कम जितना आपकी चौड़ाई होती है मिनिमम एक मीटर, एक मीटर इस साइड पे दे, इस वाल पे दे सकते हो आप, या फिर इस जैसे आप इधर खुलता है तो इस वाल पे दे सकते हो इनर के साइड में। तो यहाँ पर आपका मेन बोर्ड हो गया, स्विच बोर्ड।
उसके बाद आपका अगर कोई प्रेस करते हो नीचे ग्राउंड फ्लोर पे कहीं प्रेस वेरेस करनी होती है तो आप यहाँ पे पावर बटन दे सकते हो। अगर आपको यहाँ पे टीवी लगाना है तो टीवी के लिए आप पावर केबल यहाँ पे पावर स्विच दे सकते हो। तो इस तरह से काफ़ी पॉइंट्स होते हैं जहाँ पे आपकी रिक्वायरमेंट रहती है। तो ये प्लास्टर से पहले कर ले, काफ़ी लोग कन्फ्यूजन रहते हैं कि प्लास्टर से पहले अभी नहीं अच्छा रहता है या प्लास्टर के बाद रहता है। तो अगर आपका ज़्यादा खर्चा है तो मतलब आपका बजट सही है तो वो प्लास्टर से पहले अंडर वॉल के अंदर कर ले, क्योंकि वो बेनिफिट रहता है। उसमें वायरिंग अच्छी चाहिए होती है, उसके बाद कंडक्टिंग पाइप चाहिए होते हैं, उसके बाद सेकंड हमारा इंस्टॉलेशन अगर मिस्त्री अच्छा होता है तो वो इंस्टॉल करता है। अगर आप इसमें इसमें कोई जॉइंट नहीं होते, अगर कोई वायर होता है, जो तार होते हैं उसके अंदर कोई जॉइंट नहीं होते हैं ना देने इसमें चाहिए। अगर जॉइंट होता है तो वो वायर क्या होता है, हीटिंग होने की वजह से या फिर कोई लोड की वजह से वो गर्म होने लगती है, वो जॉइंट करंट पकड़ लेता है और वो जॉइंट दूसरे जॉइंट पर चिपक जाता है, तो वो शॉर्ट सर्किट के चांस रहते हैं। तो अगर आप कम, आपका खर्चा कम है, मतलब लो बजट है, तो आप आउटर वॉल दे सकते हो, मतलब बाहर के जो बाहर जो फंटी वंटी पहले लगा जाते हैं उसके बाद आप तार डालते हो तो वो आप बजट कम बजट में होता है, तो उसमें वायर भी आप हल्की डाल सकते हो, नो प्रॉब्लम, क्योंकि आप वो गर्म नहीं होगी, अगर कोई ख़राब भी हो जाती है तो आप उसको चेंज कर सकते हो। तो ये हमारा, उसके बाद हमारा इलेक्ट्रिकल सैनिटरी फिटिंग्स। तो सैनिटरी आपका ये बाथरूम हो गया, तो बाथरूम में आपको यहाँ पे सीट देना है, जैसे कि कोई भी सीट, सॉरी कम कोई ऐसे हो गया, तो सीट आपको देना इस तरह से। तो यहाँ पे आपको सैनिटरी फिटिंग्स देना है, यहाँ पे आपका टैप हो गया, आपका ये वॉशिंग के लिए आपको यहाँ पे शावर हो गया, तो यहाँ पे आप इस शावर के लिए देंगे, यहाँ पे ठंडा हो ठंडा ठंडा गर्म देंगे, तो इसके पास ये आपके वॉश बेसिन रहेगा, तो वॉश बेसिन में आपको देना है। तो अलग अलग कंडीशन आपको पहले ही कर देना प्लास्टर से पहले। प्लस फिर प्लास्टर के बाद आपका नेक्स्ट काम होता है इसके स्विच बोर्ड। तो स्विच बोर्ड लगाना होता है पेंट से पह, पेंट करने के बाद ही आपको लगाना है स्विच बोर्ड। फिर आपके वॉल ट्रैप जो टंकी होती है, अगर इसके अंदर आप टाइल लगा रहे हो तो टाइल के बाद लगाएं। उसके बाद हमारा थर्ड पॉइंट।